It's Coding World.
Hey guys, what is up? My name is Aman Joshi and I welcome back all of you in my YouTube channel Coding World. तो गाइस, सबसे पहले तो मैं यही बोलूँगा कि थैंक यू सो मच. आप लोगों का जो प्यार और सपोर्ट है हमारे चैनल के लिए वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, जो कि हमको देखने को मिला रिसेंटली अपनी लास्ट कुछ VIDEOS में। गाइस, ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखना, ठीक है। और साथ ही साथ जो लोग वेट कर रहे हैं मेरी अदर सीरीज का लाइक एथिकल HACKING या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, उनको मैं यही बोलूँगा कि आज की जो वीडियो है वो शायद आपके डोमेन से बाहर हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप टेक रिलेटेड हो तो ये जो आज की वीडियो है वो भी आपके लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है। जी हाँ गाइस, मैं बात करने वाला हूँ LeetCode की एक प्रॉब्लम की जो कि है 101, ठीक है। तो प्रॉब्लम नंबर क्या है, 101। जिस तरह हम शादी में शगुन के तौर पे एक रुपया एक्स्ट्रा दे देते हैं, उसी तरह LeetCode वालों ने भी हमारे लिए एक एक्स्ट्रा, कहते हैं ना, फ्री का क्वेश्चन दे रखा है। लेकिन ये क्वेश्चन भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, समझ आ गया तो बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। नहीं समझ आया और अप्रोच नहीं लगाई ढंग से तो फिर ये आपको फंसा सकता है, बिकॉज इसमें मोस्टली लोग क्या यूज़ करते हैं, रिकर्जन, ठीक है। चलो ये चीज़ें तो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ गाइस, अगर आप एक, अगर आप टेक बैकग्राउंड से हैं, ठीक है, तो आप हमारे यहाँ कोर्सेज देख सकते हैं। लेट्स से ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, एथिकल HACKING हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगा पूरा गाइड, या फिर अगर आपको डेटा स्ट्रक्चर्स में कुछ इंटरेस्ट है तो आप वो भी पढ़ सकते हो, ठीक है। आपको Programming लैंग्वेज भी मिल जाएगी। और LeetCode Solution मैंने अभी तक फिलहाल एक ही डाला, ठीक है, उसके आगे सॉरी दो डाल रखे हैं और अब आगे जाके मैं और डालूंगा, ठीक है, धीरे धीरे करके। आज जो है वो तीसरी वीडियो होने वाली है, तो बिना टाइम वेस्ट करे अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर मैंने अपने LeetCode ओपन कर लिया, ठीक है, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको बता देता हूँ आज जो मैं Programming लैंग्वेज यूज करने वाला हूँ वो है जावा, ठीक है। अगर आप जावा के अलावा कोई भी अदर Programming लैंग्वेज यूज करते हो तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मेन लॉजिक वही रहेगा, ठीक है। और मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में other languages like C plus plus और पाइथन में भी CODE अवेलेबल करवा दूंगा। अगर आप सी में करते हो तो सी में भी करवा दूंगा, ठीक है, कोई आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है 101 और इस प्रॉब्लम का नाम है Symmetric Tree, ठीक है। देखो वैसे इजी कैटेगरी के अंदर ही आता है, लेकिन कुछ कुछ जो है जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं अपनी LeetCode की जर्नी, उनके लिए ये इजी नहीं होगा, ठीक है, थोड़ा सा मीडियम लेवल का होगा। लेकिन जो ऑलरेडी काफी टॉप पे चल रहे हैं उनके लिए तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, बहुत आसान है, अभी आपको खुद पता चल जाएगा। तो क्वेश्चन में क्या है, given the root of a binary tree check whether it is a mirror of itself, ठीक है। यहाँ पर हमको क्या गिवन होगा, एक बाइनरी ट्री का रूट गिवन होगा, यानी कि फॉर एग्जांपल जहां से भी ये स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, रूट उसे बोला जाता है। लेट्स से 1 हमको गिवन होगा और वो हमसे कह रहा है कि हमको चेक करना है क्या जो भी हमको गिवन है, ठीक है, वो उसका मिरर है कि नहीं, उसका मिरर एग्जैक्ट मिरर है। लेट्स से ऐसा नहीं कि यहाँ पे 2 है तो यहाँ पर 3 होगा, ठीक है, वैल्यू भी सेम होनी चाहिए, ठीक है। अगर वैल्यू सेम नहीं हुई तो आपको क्या होगा, एरर शो, मतलब ट्रू या फॉल्स में आपको रिटर्न करना है। देखो आउटपुट क्या दे रहा है, ट्रू या फिर फॉल्स। अब यहाँ पे इनपुट की तरफ चलते हैं फटाफट। ये क्या बोल रहा है, रूट इज इक्वल्स टू कुछ हमें ऐसे वैल्यूज गिवन होगी 1 2 2, ठीक है, 1 2 2, then 3, then 4, then 4, then 3। अब देखो ये 3 और 4 जो है, 3 इस तरफ लेफ्ट में है और 3 इस तरफ राइट में है, ठीक है, तो इसका एग्जैक्ट मिरर है, ठीक है। और अगर एग्जैक्ट मिरर नहीं होता तो 3 यहाँ पे होता और यहाँ पे भी क्या होता, 3 होता, लेकिन हमको इसका पूरा मिरर दिखाना है, ठीक है, रियल मिरर जैसा होता है एक्चुअली में, वैसे ही हमको शो करना है। देखो एग्जाम्पल नंबर 2 भी इन्होंने हमें गिवन कर रखा है, जिसमें कि यही वाली चीज दिखा रखी है जो मैंने कहा था 1 2 2 3 3। लॉजिकली देखा जाए तो ये सिमेट्रिक, मतलब लॉजिकली देखा जाए तो ये इसका अपोजिट है, ठीक है, लेकिन ये इसका मिरर नहीं है क्योंकि 3 इसमें यहाँ है और इसमें कहाँ होना चाहिए था, इसमें इस तरफ होना चाहिए था, जो कि ये गलत है, जिसकी वजह से हमें आउटपुट क्या देखने को मिला है, फॉल्स, ठीक है। अब, अब बिना टाइम वेस्ट करे देखते हैं क्या इसकी अप्रोच रह सकती है, ठीक है। बहुत छोटा सा CODE है गाइस, बहुत छोटा सा CODE होगा, लेकिन आप थोड़ा ध्यान से सुनना कि क्या अप्रोच हमारी रहने वाली है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लो क्लास सॉल्यूशन, ठीक है, पब्लिक बुलियन यूज कर रहे हैं हम इस Symmetric Tree नोड रूट, ठीक है। अब इतना आपको पता होगा शायद, ये जो बेसिक मतलब बॉयलर प्लेट जो है वो LeetCode अपनी तरफ से प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं अपनी पीपीटी पे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर मैंने अपनी पीपीटी ओपन कर ली है और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ LeetCode, ठीक है, क्या लिख देता हूँ, LeetCode 101, ठीक है। तो प्रॉब्लम नंबर क्या है, 101। अब देखो गाइस प्रॉब्लम में हमें क्या दे रखा है, सबसे पहले एक बार वापस से हम अपनी तरफ से ही बना लेते हैं ताकि थोड़ा हम जब CODE को इंप्लीमेंट कर रहे हो तो हमको कोई भी एरर देखने को ना मिले, ठीक है। तो उसने कुछ इस तरह कहा है कि हमको मतलब जो भी गिवन होगा राइट और लेफ्ट साइड वाले वो आपस में उनके मिरर हो जाने चाहिए, ठीक है। तो इसका मिरर क्या होगा, ये होगा, ठीक है। और हमको कैसे गिवन होगी वैल्यूज, वैल्यूज कुछ ऐसे गिवन होगी, हमें रूट गिवन होगा। इस केस में रूट क्या है, रूट वो होता है जहां से हमारा ट्री जो है वो स्टार्ट हो रहा होता है। तो हमारा रूट है यहाँ पर, इसको पॉइंट कर रहा होगा हमारा रूट, और इस रूट के अंदर क्या वैल्यू होगी, one comma two comma two comma three comma four comma four comma three, ठीक है। तो गाइस कुछ इस तरह हमको जो है वो सारी वैल्यूज गिवन होंगी, ठीक है। और इसमें हमें आउटपुट क्या मिल रहा होगा, आउटपुट इस वाले केस में मिल रहा होगा हमें ट्रू, ठीक है। देखो गाइस अब मैं आपसे कहूं गाइस, अब मैं तो आपको बताने ही वाला हूं कि क्या CODE होगा, लेकिन अभी एक बार के लिए ना आप अपने एंड से सोचो, ठीक है। अगर आप सोच पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं सोच पा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। देखो अब मैं इसकी फटाफट अप्रोच बताता हूं, और अप्रोच बताने के बाद यानी कि आप सीधा सीधा कहूं तो मैं अभी आपको सूडो CODE लिखवा रहा हूं, ठीक है। अभी मैं आपसे क्या लिखवा रहा हूँ, सूडो CODE. एक बार हम सूडो CODE लिख लेंगे तो फिर वहां हम उसे कंप्लीट CODE कर रहे होंगे किसमें, अपने LeetCode में। देखो गाइस अगर मैं अप्रोच की बात कहूं तो अप्रोच सिंपल सी ऐसी है। देखो यहाँ पर वन, वन तो वन ही रहेगा, ठीक है। रूट नोड दोनों केस में सेम रहेंगे, तो इसका सिमेट्री से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। ये ऑलवेज सिमेट्रिक रहेगा। यानी कि अगर मैं आपसे कहूं, ठीक है, तो वो साफ सीधी बात मैं अगर आपसे कहूं कि लेट से अगर हमारे पास सिर्फ एक ही नोड है वन, ठीक है, और अगर मैं इसको प्रोवाइड करता हूं।
इसके अंदर, तो क्या ये मतलब हमारा आउटपुट क्या देना चाहिए, सिर्फ जब सिर्फ वन है, ठीक है, रूट नोड है, तो हमारा आउटपुट आएगा ट्रू। सर ऐसा क्यों? बिकॉज इसके राइट में भी कुछ नहीं है और लेफ्ट में भी कुछ नहीं है, लॉजिकली ये क्या है, सिमेट्रिक है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आपने क्या देखा, राइट में भी कुछ नहीं है और लेफ्ट में भी कुछ नहीं है, दोनों तरफ क्या है, ब्लैंक है। लेकिन आपको कैसे पता राइट में भी कुछ नहीं है और लेफ्ट में भी कुछ नहीं है? आपने बोला सर मेरे को तो देख के पता चल रहा है, ठीक है, आपने इसको देखा, ठीक है, यहाँ पे मैं सी लिख रहा हूं ताकि आपने इसको देखा, देख के आपको पता चल गया। उसी तरह अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ पर क्या है, आपने बोला सर देख के जब मैंने इसको सी करा यानी कि देखा तो यहाँ पे मेरे को टू दिखा, और यहाँ पर देखा तो यहाँ पे भी मेरे को टू दिखा। अब इंसानों को तो आंखों से दिख जाता है, कंप्यूटर को तो दिखता नहीं, ठीक है। तो अगर आपको कंप्यूटर को ये समझाना है तो आप यूज क्या करते हो, कंपैरिजन, ठीक है। किस चीज का यूज करते हो आप, कंपैरिजन का, ठीक है। अब देखो सिंपल सी एक बात है, आप कंपैरिजन कैसे करते हो? अगर आप CODING जरा सी भी कर चुके हो, अगर मैं आपसे कहूं A is equals to one and B is equals to one, ठीक है, तो आप क्या करोगे? मैं अगर आपसे पूछता हूं ए और बी ट्रू कब होंगे, ठीक है, आप बोलोगे sir if A is double equals to B, ठीक है, तो हम क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे। क्या कर देंगे, रिटर्न। सर हम रिटर्न कर देंगे ट्रू, यानी कि ए और बी जो है वो दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो आपने क्या यूज करा, कंपैरिजन ऑपरेटर यूज करा, ठीक है। पर हम दो एज अ कंपैरेटर यूज करेंगे, ठीक है, जो कि हमारी हेल्प क्या करेंगे कंपैरिजन करने में। यानी कि साफ सीधी बात अगर मैं आपको बताऊं तो यहां पर मैं एक हेड की तरह यूज करूंगा, ठीक है, हेड वन की तरह, और एक को यूज करूंगा हेड टू की तरह, ठीक है, हेड टू की तरह। सर ये हेड वन और हेड टू हमारा कर क्या रहे होंगे, देखो गाइस सिंपल सी चीज है, मैं यहाँ पे ना रेड चेंज कलर कर लेता हूं, ठीक है, रेड पे कर देता हूं। देखो हेड वन वाला जो है गाइस वो आपका वन से लेकर टू पे जंप करेगा इस तरफ, ठीक है, और जैसे ही वो टू पे पहुंचेगा, ठीक है, हम लॉजिकली देख रहे होंगे उसको हम कंपेयर कर रहे होंगे हेड टू से, जो कि कहां जंप करेगा, इधर साइड जंप करेगा, एक राइट में जंप करेगा, एक किधर जंप करेगा, एक लेफ्ट में जंप करेगा, ठीक है। जैसे ही इधर जंप करेगा तब हम दोनों को चेक कर लेंगे क्या दोनों इक्वल हैं। अगर दोनों इक्वल हुए तो क्या रिटर्न होगा, सिंपल सी चीज ट्रू, ठीक है। उसके बाद मैं हेड वन को कुदवाऊंगा किधर, थ्री पे, ठीक है। जब ये थ्री पे जंप करेगा तो मैं हेड टू को किधर जंप करवाऊंगा, थ्री पे, और दोनों साइमल्टेनियसली होने चाहिए गाइस। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, दोनों के दोनों साथ में होने चाहिए। ऐसा नहीं कि जब हेड वन थ्री पे जंप कर रहा है तो हेड टू हमारा फोर पे जंप कर रहा है, नहीं, दोनों सेम जंप करने चाहिए साथ में, तभी हम दोनों को कंपेयर कर पाएंगे। और जब दोनों को फिर कंपेयर करेंगे तो क्या आंसर आएगा, ट्रू, ठीक है। एक जगह पे भी फॉल्स आएगा, इसका मतलब हमारा सिमेट्रिक जो है इस साइड वाला, ये जो बीच में डैश कर रखा है ना, इधर वाला दूसरे वाले के इक्वल नहीं होगा, अगर एक बार भी हमारा क्या आया आउटपुट में फॉल्स रिटर्न हुआ तो, ठीक है। और मैं इसके लिए क्या यूज करने वाला हूं, मैं यूज करने वाला हूं गाइस रिकर्जन का, ठीक है, रिकर्जन का। गाइस देखो रिकर्जन क्या होती है, इसमें हम एक ऐसा फंक्शन बनाते हैं जो कि अपने आप को क्या क्या करता है, बार बार कॉल करता है, ठीक है। फंक्शन कॉल फंक्शन कॉल्स इटसेल्फ, ठीक है। फंक्शन जो है वो अपने आप को खुद कॉल करता है। उसके बाद मैंने क्या बोला, हेड वन जब थ्री से हम किधर जंप करवाएंगे, एक बार फोर पे जंप करवाएंगे। जब ये थ्री से वापस टू पे आएगा ना, ठीक है, जैसे ये टू पे आएगा तब हम इसे फोर पे जंप करवाएंगे, ठीक है। और इसी तरह हम हेड टू को क्या थ्री से वापस टू पे बुलाएंगे और तब टू से किधर फोर पे जंप करवाएंगे, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा कोई बात नहीं गाइस, अब आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसका फटाफट आपके लिए CODE लिख देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, पब्लिक क्लास। मैं किसका यूज कर रहा हूँ गाइस, मैं जावा लैंग्वेज का यूज कर रहा हूँ, आप कोई भी डिफरेंट अदर लैंग्वेज का यूज कर सकते हो, कोई एज अ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। पब्लिक क्लास सॉल्यूशन, ठीक है, ये हमेशा जावा हमको प्रोवाइड करता है। और मैंने आपको क्या बताया था, कौन सा हमारे पास फंक्शन गिवन है, हमें गिवन है पब्लिक बूलियन, ठीक है। देखो ये फंक्शन का क्या रिटर्न टाइप है, बूलियन, यानी कि ये ट्रू और फॉल्स ही रिटर्न करेगा हमको, ठीक है। पब्लिक बूलियन, और हमें क्या था, इज सिमेट्रिक, ठीक है, ये हमारा फंक्शन का नाम था। फंक्शन का नाम गाइज आप कुछ भी रख सकते हो, जरूरी नहीं जो हमको मतलब उस CODE ने दिया है वही हम कर रहे होंगे, ठीक है। और इसमें हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, ट्री नोड, ट्री नोड क्या रूट। गाइज अभी ट्री नोड क्या है मैं आपको इतना समझा देता हूं। ये हमने बाय डिफॉल्ट जो है वो हमारे लिए LeetCode ने मतलब डिफाइन कर रखा है। ट्री नोड क्या है, एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा होगा अपने आप में, जिसके राइट और लेफ्ट हमारे पास क्या रहेंगे, मतलब हम उसमें चीजें हमारे पास राइट नोड और लेफ्ट नोड अवेलेबल रहेगा, उसमें आप कुछ भी डाल सकते हो। फिलहाल मतलब नॉर्मली जो है उस केस में वो नल है, ठीक है। तो ये रूट जो है आपका कहाँ पॉइंट कर रहा है, वन पे पॉइंट कर रहा है ऑटोमेटिकली, ठीक है। इसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। चलो अब इसके बाद हमारा जो फंक्शन होगा, सीधा एक रिटर्न की लाइन लिख दो। सर अब आप बोल रहे होंगे सर अभी तो हमने CODE लिखना स्टार्ट भी नहीं करा, पहली लाइन में रिटर्न कर दे, क्योंकि रिटर्न के बाद अगर हम कुछ भी लिखेंगे तो क्या एग्जीक्यूट होगा, नहीं होगा, ठीक है। तो अब देखो पहली लाइन में रिटर्न करने को क्यों बोल रहा हूं, बिकॉज मैं एक दूसरा फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है, जो कि हमारी हेल्प करेगा इस चीज को क्या करने के लिए, अचीव करने के लिए। ये वाला खाली मैं ट्रू और फॉल्स की तरह काम करवा रहा हूं, ठीक है। तो इसमें लिख दो रिटर्न इज सिमेट्रिक, ठीक है, रिटर्न इज सिमेट्रिक। अब आप बोलोगे सर ये तो वापस अपने को ही कॉल करेगा, नहीं, ठीक है, ये वाला फंक्शन मैं यूज नहीं कर रहा, मैं इसकी sorry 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 guys, ठीक है, इस सिमेट्रिक के बाद यहां पर क्या लिख दो, यहां पे लिख दो आप रूट कॉमा रूट, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे सर मैंने ये क्या लिख दिया, ये अभी तक तो हमने इसको डिफाइन किया ही नहीं, क्यों? क्योंकि बेशक फंक्शन का नाम सेम है, क्या ये दोनों फंक्शन सेम है? नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें एक ही पैरामीटर है और इसमें कितने हैं, दो हैं। तो इसका मतलब सिंपल सी बात है, मैं एक दूसरा फंक्शन बनाने वाला हूं जो कि हमारा क्या काम करेगा, ठीक है, जो कि हमारी हेल्प करेगा इसकी वैल्यू फेच करने में, या तो ट्रू या तो फॉल्स, ठीक है। तो पब्लिक बूलियन इज सिमेट्रिक, ठीक है, is symmetric M E T R I C, ठीक है, यहाँ पर मैंने स्पेलिंग गलत लिख दी गाइस, कोई बात नहीं। चलो यहाँ पे आ जाएगा हमारा ट्री नोड। गाइस अगर अभी आपको समझ नहीं आ रहा ना तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक बार मैं जरा CODE भी लिख दूं हल्का सा, फिर आपको आइडिया दे पाऊंगा कि क्या एक्चुअली में हम काम कर रहे हैं, ठीक है। ट्री नोड रूट, अब आप बोलोगे रूट कॉमा रूट, देखो यहाँ पर ना रूट से कंफ्यूज मत हो जाना, इसीलिए मैं आपको एक सजेशन दूंगा, आप रूट को हटाओ, ठीक है, नहीं तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे, दूसरे वेरिएबल ले लो इन्हें, ठीक है, इसको मान लो ए और इसको मान लो बी, ठीक है। अभी मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ समझ आ जाएगा। देखो उसके बाद जैसे ही आपका ये चलता है, ठीक है, आप अपनी पहली कंडीशन यूज करना और पहली कंडीशन में ऐसा कर देना इफ।
A is double equals to null, अगर इफ नल ए नल हो गया या फिर और, देखो ये है और ऑपरेटर, या फिर अगर आपका बी नल हो गया, मैंने आपसे क्या बोला था, अगर दोनों में से लेट से ये वन से टू जंप, ये वन पे वन से टू पे जंप करा और ये वन से टू की जगह यहाँ पर मान लो नल, यानी कि टू की जगह कुछ भी नहीं है, नल पे जंप करा, तो क्या ये सेम होंगे? नहीं होंगे। तो क्या रिटर्न आना चाहिए सर? तब आना चाहिए फॉल्स, ठीक है। तो सिंपल सी कंडीशन है, तब हमारा क्या रिटर्न कर देना, रिटर्न कर देना आप A is double equals to B। अब आप बोलोगे सर आपने तो बोला return false कर देना, देखो A is equals to B करके ऑटोमेटिकली फॉल्स हो जाएगा। क्यों? ए की वैल्यू लेट से क्या है, ए की वैल्यू लेट से टू थी यहाँ पर, ठीक है, टू नल नहीं था, लेकिन यहाँ पे नल था, यहाँ पे टू की जगह कुछ और था, नल था लेट से, ठीक है। तो यहाँ पे बी की वैल्यू नल, अगर ये दोनों इक्वल होंगे, अगर ये A is double equals to B, क्या ये कभी पॉसिबल है? नहीं। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, इससे, इस, इस वाले ऑपरेटर से हमें वैल्यू मिल जाएगी फॉल्स, तो ये क्या रिटर्न कर देगा ऑटोमेटिकली फॉल्स, ठीक है, अगर ये फॉल्स हुआ तो, ठीक है। चलो अगर आपको समझ नहीं आ रहा कोई बात नहीं गाइस, जब हम CODE लिख रहे होंगे तब आपको प्रॉपर समझ आएगी चीजें। आप एल्स वाले में चलते हैं, एल्स वाले में क्या होगा ध्यान से सुनना। इफ, ठीक है, यहाँ पे सबसे पहली कंडीशन गाइस बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ये आप चेक करना मत भूलना। इफ ए डॉट वेल, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये वेल क्या है, अभी तक तो हमने वेल का कुछ सुना ही नहीं। गाइस देखो ये जो आपका रूट नोड है ना, ये मैं आपको दिखा देता हूं फिर से, ये जो रूट नोड है, ठीक है, रूट जहां पॉइंट कर रहा है, ये जो वन है ये डेटा वैल्यू है, ये वैल्यू है। और LeetCode में मतलब जब हमने वो देखा था ना जहां पे कमेंट डाउन हो रखी थी चीजें, ऐसे ऐसे करके ग्रीन में कमेंट हो रखा था, उसमें उन्होंने डिफाइन कर रखा है कि हमने वैल्यू को वेल करके एक मतलब डिफाइन कर रखा है, क्या वेरिएबल, ठीक है। अगर आपको कोई भी वैल्यू डालनी है जैसे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो आप वो वेल के अंदर आपको मिलेंगी अवेलेबल, ठीक है। तो हम यहाँ यूज करेंगे ए डॉट वेल को is double equals to B dot val, ठीक है। अब गाइस इसके बाद हम बोल रहे होंगे कि ये ए डॉट वेल है क्या, ठीक है। ए डॉट वेल गाइस कुछ नहीं है, A dot val is equals to क्या रिटर्न करा होगा मैं वन। देखो स्टार्टिंग में ए और बी दोनों सेम ही तो है। देखो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, हमने यहाँ पे क्या करा, ट्री नोड रूट, रूट गए इसके अंदर, दोनों रूट इसके अंदर गए, ठीक है, दोनों सेम ही हैं। तो स्टार्टिंग में ए और बी कहाँ पे कर रहे होंगे, ये हेड वन की जगह हमने क्या नाम दे दिया, ए दे दिया, और हेड टू की जगह क्या नाम दे दिया, बी, ठीक है। तो स्टार्टिंग में जब फर्स्ट टाइम होगा तो ए की वैल्यू क्या होगी वन, और बी की वैल्यू क्या होगी वन, ठीक है। तो ये जो है वो हमेशा मतलब फर्स्ट केस के लिए ये हमारा जो है वो ट्रू होगा। तो इफ के अंदर हम चलते हैं, इफ के अंदर एक और कंडीशन हमको चेक करनी है, ठीक है, बस ये आखिरी कंडीशन है, इसके बाद हमारा जो है वो ऑटोमेटिकली रिटर्न हो जाएगा, क्या रिटर्न कर देना ट्रू, ठीक है। अभी आपको समझ आ जाएगा क्या है। इसके अंदर एक कंडीशन हम चेक कर रहे होंगे, हमारी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन, और वो होने वाली है इज सिमेट्रिक, इज सिमेट्रिक, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या भेज रहे होंगे, ए डॉट, ठीक है, ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, ए किस तरफ जंप करवाओगे, ए आप भेजोगे लेफ्ट के साइड एक बार, ठीक है। तो भेजो ए को लेफ्ट के साइड, ए डॉट लेफ्ट, ठीक है, कॉमा कॉमा, इस बार बी को नहीं भेजोगे, इस बार आप किसको भेजोगे, बी के राइट को, बी को राइट में भेजोगे, ए को कहां भेजोगे, लेफ्ट में, तभी तो कंपैरिजन होगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको समझनी है, बी डॉट लेफ्ट, ठीक है।
अब यहाँ पे एक कंडीशन आपने लिख दी, अब आप लगा देना डबल एंड, ठीक है, यानी कि इस एक, एक कंडीशन ही आपको दो बार दो कंडीशन चेक करनी है। दूसरी कंडीशन ये होगी इस सिमेट्रिक सेम फंक्शन, ठीक है, इसका नाम आप लिख लेना, यहाँ पर मैं ब्रैकेट लगा देता हूँ, नाम आप पूरा लिख लेना, ठीक है, नहीं तो एरर शो हो जाएगा आपको। ए को आपने एक बार लेफ्ट में भेजा और लेफ्ट में भेजने के बाद हमको कहाँ राइट में भी तो चेक करना है एक बार, ठीक है, तो इस बार ए कहाँ जाएगा, ए जाएगा इस बार राइट में, ठीक है, ध्यान से सुनो, ए एक बार जाएगा राइट में और बी को पहले लेफ्ट में भेजा था ना, अब बी को कहाँ भेजोगे, बी को इस बार भेजोगे, सॉरी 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 सॉरी, तो गाइज एक छोटी सी गलती मैंने यहाँ पे कर दिया, ठीक है, बी को राइट में भेजना था और मैंने यहाँ लेफ्ट लिख दिया, ठीक है, तो कुछ नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ पे बस खाली चेंज है लिखने का, ठीक है, यहाँ पे बी डॉट राइट कर लेना इसको, दोनों अपोजिट में रहेंगे, ए अगर लेफ्ट में रहेगा तो बी राइट में रहेगा, ए अगर राइट में रहेगा तो बी कहाँ रहेगा, लेफ्ट में, तभी तो हम कंपेरिजन कर रहे हैं। अब देखो इसको हम डबल उससे बंद कर लेते हैं और ये रहा हमारा इफ। अगर ये कंडीशन भी सक्सेसफुल हो जाएगी, ठीक है, मैंने क्या बोला, ए जब लेफ्ट में होगा यानी कि ए टू पे होगा तो बी यहाँ इस तरफ वाले टू पे होगा, दोनों चेक होंगे, अगर दोनों इक्वल रहे, ठीक है, दोनों से हमें ट्रू ट्रू वैल्यू मिली तो हमें क्या रिटर्न हो जाना चाहिए, ट्रू। अब देखो इससे बाहर आ जाते हैं हम, ठीक है, और एल से भी बाहर आ जाते हैं और आखिरी में कर देते हैं return false, ठीक है, रिटर्न क्या कर देते हैं, फॉल्स, ठीक है। अब इसको बंद कर दो। देखो गाइस आपका जो है जो CODE है वो कंप्लीटली कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो अगर आपको अभी भी कहीं प्रॉब्लम है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, अब फटाफट इसे मैं LeetCode पे लिखता हूँ और उसके बाद आपको समझ आ जाएगा कि मैं एक्चुअली में क्या कहना चाह रहा था, ठीक है। और इसकी जो आपको ये पीडीएफ है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी अगर आपको वापस कभी इन फ्यूचर इस चीज को समझनी है तो, ठीक है। अब बिना टाइम वेस्ट करे फटाफट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिटर्न, क्या रिटर्न करना था, is symmetric, ठीक है। ऐसा ही फंक्शन बनाऊंगा जो सेम नाम से होगा, ठीक है। अगर I hope आपको ये पता होगा इसको क्या बोलते हैं इस चीज को, ठीक है, इतनी बेसिक चीज मैं आपको नहीं बताने वाला, रूट कॉमा रूट, ठीक है। इसके बाद मैं एक और अपना फंक्शन बनाऊंगा पब्लिक बुलियन। बुलियन का मतलब क्या होगा गाइस, ये मेरे को क्या रिटर्न कर रहा होगा, बुलियन टाइप की वैल्यू, ठीक है। ओके गाइस, ये बेसिक से चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, बेसिक नॉलेज कहते हैं इसको, ठीक है। ट्री नोड, और यहाँ पे मैं क्या भेज रहा हूँ, रूट भेजूंगा नहीं, रूट भेज के देखो रूट भेज के भी कोई गलत नहीं है, लेकिन इससे आपको प्रॉब्लम हो जाएगी समझने में, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ट्री नोड, यहाँ पे एक ए भेजा एक बी भेजा। सबसे पहली कंडीशन क्या थी हमारी, पहली कंडीशन थी आपको A is double equals to null, check करो कहीं ए नल तो नहीं है या फिर बी नल तो नहीं है, ठीक है, दोनों में से कोई भी एक चीज चेक करो। लेट से अगर ऐसा होता है तो आपको क्या रिटर्न कर देना है, रिटर्न कर देना A is double equals to B, ठीक है। ये कंपेयर कर लेगा ऑटोमेटिकली, ए और बी क्या दोनों इक्वल हैं, अगर दोनों इक्वल रहे तो रिटर्न क्या हो जाएगा, ट्रू, अगर दोनों अपोजिट रहे तो क्या रिटर्न होगा, फॉल्स, ठीक है। इसके बाद इफ के बाद एक एल्स की कंडीशन बनाना और एल्स में क्या कर देना, एल्स में भी एक इफ की कंडीशन को चेक करना, क्या कि ए डॉट वेल, देखो अब आपको पता चलेगा वेल क्या है, this dot val is equals to val, और यहाँ पे वेल आपका क्या है, ये वेल जो है वो आपकी वैल्यूज हैं, ठीक है। ये वन टू टू जो आपकी ये नोड के अंदर वैल्यू डालो ना, ये वेल से डाल रहे हो आप, ठीक है। और ये वैल्यू आपको डालने की जरूरत नहीं है, ये LeetCode आपकी तरफ से डालेगा टेस्ट केसेस के तौर पे, ठीक है। ये हमने इफ का कंडीशन खोला, इफ के कंडीशन के अंदर एक और आपको इफ की कंडीशन चेक करनी है, क्या है वो, वो ये है, देखो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद चेंज कर लेंगे। आ, ये मैंने करा कॉपी, इसको कर दिया कंट्रोल वी, ठीक है। ये ट्री नोड हटा दो, यहाँ से भी ये ट्री नोड हटा दो, ठीक है। अब देखो इसको मैं एक बार फिर कॉपी करूंगा, बिकॉज हमको यहाँ क्या एक ही कंडीशन चेक करनी है, नहीं दो कंडीशन चेक करनी है। यहाँ पे लगा दो एंड, एंड क्या गाइस आपको एंड पता होना चाहिए। देखो एंड क्या करता है, अगर एक ट्रू है और दूसरा फॉल्स है तो क्या हो जाता है, टोटल फॉल्स हो जाता है। इसके लिए दोनों ट्रू होने चाहिए तभी ये ट्रू माना जाएगा, ठीक है, तभी हमको ये जो मिरर इमेज है हमें मिल पाएगी, ठीक है। और यहाँ पे चेक कर लो, A dot right comma B dot इसका अपोजिट, ठीक है, कोई पहले कोई बाद में, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहो तो यहाँ पर A dot left comma B dot right लिख सकते हो, ठीक है, कोई ऐसी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कि आपको मेरे जैसे लिखना है। A dot left comma B dot right लिख देना है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे R I G S T, okay. अब गाइस यहाँ पर क्या रिटर्न कर रहे होंगे हम, जल्दी बताओ, रिटर्न कर रहे होंगे हम क्या, ट्रू, ठीक है। इतनी मेहनत किसके लिए हो रही है, ट्रू के लिए हो रही है गाइस, और कुछ नहीं हो रही। अब देखो इसके बाहर आ जाते हैं, इसके हम बाहर आ गए, ठीक है, एल्स वाले के भी बाहर आ गए, ठीक है। और आखिरी में क्या रिटर्न करना है जल्दी बताओ, यहां से हम रिटर्न करेंगे इसके बाहर return false, ठीक है, return false. देखो अगर ये कंडीशन सही नहीं हुई, लेट से इफ वाली, तो ये ऑटोमेटिकली इसके बाहर आ जाएगा। तो मतलब अगर ये ट्रू नहीं हुआ, यानी कि ये मिरर इमेज थी नहीं और मिरर इमेज हो गई नहीं, तो क्या आएगा आंसर, ऑटोमेटिकली फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। चलो गाइस अब बिना टाइम वेस्ट करे इसको रन करते हैं और देखते हैं हमारा जो CODE है वो सही है कि नहीं। अगर कहीं गलती होगी तो उसको कर लेंगे, ठीक है, हम एडजस्ट कर लेंगे, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे तीन टेस्ट केसेस हैं। देखो एक टेस्ट केस मैंने ये वाला भी आपके लिए रखा है जिसमें मैंने कहा था ना अगर आपका सिर्फ वन होगा तो ये वाला कंसेप्ट समझ लिया। अगर सिर्फ वन हुआ, इसके राइट में भी कुछ नहीं है, लेफ्ट में भी कुछ नहीं है, लॉजिकली ये सही होना चाहिए बिकॉज ये सिमेट्रिक है, इसका लेफ्ट और राइट इक्वल है ना, और ये हमने आंखों से देख के बताया, लेकिन हमें कंप्यूटर बताना चाहिए। तो चलो इसको रन करते हैं और देखते हैं हमारा क्या आंसर आता है। तो गाइस कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है, आपका यहाँ आप देख सकते हो केस वन एक्सेप्ट हो गया, आउटपुट ट्रू आया है, एक्सपेक्टेड भी ट्रू था, ठीक है। देन केस टू आपका फॉल्स चाहिए था, फॉल्स ही आया। केस थ्री ये है इंपॉर्टेंट, हमने वन दिया, सिर्फ वन, तो उसके राइट में भी कुछ नहीं था, लेफ्ट में भी कुछ नहीं था, लॉजिकली वो एक सिमेट्रिक है, ठीक है, और इसमें हमें ट्रू था और आंसर भी हमारा ट्रू ही आया है, ठीक है। तो अब देखता हूँ, अब देखते हैं ये हुआ क्या है फटाफट। यहाँ पर आपने एक रूट भेजा, ठीक है, वन को भेजा जो कि यहाँ पे पॉइंट कर रहा था। यहाँ पर आपने एक फंक्शन बुलाया, इस फंक्शन को आपने बोला कि मैं आपको दो मतलब कंपैरेटर दे रहा हूँ, ठीक है। आपने एक को वन पे रखा, दूसरे को भी वन पे रखा, एक को आपने राइट की साइड भेज दिया, एक को आपने लेफ्ट की साइड भेज दिया। और ये कहाँ पे हम चेक कर रहे हैं, यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो हम ए और बी को चेक कर रहे हैं क्या दोनों नल है। दोनों में से अगर कोई भी नल हुआ, एक भी नल हुआ तो फॉल्स आंसर आएगी, और दोनों ही नल हुए लेट से, यानी कि हमारे पास रूट में ही जीरो है, तो हमारा क्या आना चाहिए आंसर, ट्रू आएगा, A is double equals to B, जो कि क्या है, ट्रू, ओके। अब अगर ऐसा ट्रू नहीं है, ए और बी के पास कुछ ना कुछ वैल्यू है, तो हम चेक कर रहे हैं क्या ए की वैल्यू और बी की वैल्यू दोनों सेम है। फर्स्ट केस में जब ये फर्स्ट पे खड़े होंगे तब दोनों की वैल्यू इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये आगे मूव फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, ए को राइट में भेज रहे हैं और बी को लेफ्ट में भेज रहे हैं, और साथ ही साथ एक बार ए को लेफ्ट में भेज रहे हैं और बी को क्या राइट में भेज रहे हैं, ठीक है। इससे हमारे जो ए है वो पूरा ट्रेवर्स कर जाएगा हर नोड पे, और बी भी इस तरफ हर नोड पे जो है वो ट्रेवर्स कर जाएगा।
जिसकी वजह से हम साथ ही साथ देखो अब यहाँ पर ये देखो जैसे ही हम इसको वापस रिटर्न कॉल कर रहे हैं तो ये वापस इसके अंदर आएगा, ठीक है, A dot right comma B dot left, वो चेक करेगा ए और बी क्या इक्वल है। और जब ये नीचे आ जाएंगे ना थर्ड वाले पे, ए वन से टू पे, टू से थ्री पे, ये वन से टू पे, टू से थ्री पे, जैसे ये दोनों थ्री थ्री पे होंगे तब देखो A is equals to null, ठीक है। तो क्या इसकी ये नल है? वैसे तो नहीं है लॉजिकली, तो यहाँ पे फॉल्स रिटर्न होगा, तब ये ऐसे बैक आएंगे, ठीक है। उसके बाद रिटर्न कहाँ होगा, ट्रू यहाँ पे होगा, ठीक है। और इसके बाहर अगर कंडीशन आती है तो ये फॉल्स हो जाएगा। लॉजिकली देखा जाए, मैं अगर आपको बता दूं तो ये जो फॉल्स वाली कंडीशन है ना, जिसमें one comma two comma two, तो यहाँ पर ये क्या है, ये ट्रू वाले पे आ ही नहीं रहा, ये जो है ये इसको बाहर कर दे रहा है, जिसकी वजह से हमें क्या मिल रही है वैल्यू, फॉल्स, ठीक है। तो गाइस चलो, I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी, ठीक है। अब इसको फटाफट सबमिट करते हैं, देखते हैं कि हमारे सारे टेस्ट केसेस के लिए पास होता है या नहीं होता, ठीक है। Let's see. तो गाइस चलो कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है, हमने जीरो एम एस के अंदर मतलब सारे के सारे यूजर्स को देखो बीट्स हंड्रेड परसेंट सबको हरा दिया हमने, ठीक है, जीरो एम एस के अंदर। और हमने क्या यूज़ कर रखा है, हमने जावा लैंग्वेज यूज़ करी है। आपको सी और सी प्लस प्लस और साथ ही साथ पाइथन में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ है जो आपको समझ नहीं आई है तो गाइस आप उसको पूछ सकते हो, ठीक है, हम आपके लिए twenty four into seven available रहेंगे गाइस, ठीक है। और बाकी जो एथिकल HACKING की सीरीज के लिए वेट कर रहे हैं उनको मैं यही बोलूंगा गाइस थोड़ा सा वेट कर लो, ठीक है, VIDEOS आएंगी, जल्द आएंगी, क्योंकि एक्चुअली मैं खुद भी फिलहाल गाइस कई सारी चीज़ों में एंगेज हूँ, ठीक है, जिसकी वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा, ठीक है। बाकी वैसे ऐसा सच नहीं है, आपको प्लेलिस्ट मतलब बहुत बड़ी प्लेलिस्ट है गाइस, आपको मजा आ जाएगा, आप पढ़ के तो देखो। लेट से यही वाली ओपन कर लेते हैं आपके लिए, ठीक है। साढ़े दस घंटे की ये वीडियो है, ठीक है। उसके बाद पाँच, ऑलमोस्ट पाँच घंटे की ये वीडियो है, ठीक है। तो सोलह घंटे तो ऐसे हो गए, सत्रह घंटे लॉजिकली, ठीक है, तो ऐसे ही हो गए। तो सत्रह घंटे पहले इसको तो पढ़ो, उसके बाद आपको आगे की वीडियो मिल जाएंगी तब तक, ठीक है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है, ठीक है, तो वीडियो को लाइक, शेयर और SUBSCRIBE करना मत भूलना। आज के लिए बस इतना ही, ओके बाय।